हाय एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो दिन है आज शनिवार और सुबह के साढ़े पाँच बज रहे हैं। तो मैं पाँच बजे उठ गई थी और उठने के बाद वही पानी पीना, ब्रश करना, चेहरे को धोना, कंघी करना, थोड़ा सा अपने आप को तैयार करना सुबह के कामों के लिए, अपने आप को फ्रेश करना होता है। उसके बाद मैं आ गई हूँ छत पे और देखिए इतने सुंदर सुंदर फूल खिले हुए ना, देख के मन बिल्कुल खुश हो जाता है। और सुबह मेरा ये रूटीन है डेली का ही, मैं पाँच दस मिनट अपने पौधों को ज़रूर देती हूँ। मुझे कितनी भी देरी हो या कुछ भी हो, कितना भी काम रहे, मैं पाँच मिनट के लिए अपने प्लांट्स के पास ज़रूर आती हूँ। अगर ज़्यादा टाइम रहता है तो दस मिनट भी हो जाता है, नहीं तो पाँच मिनट ज़रूर आती हूँ, इन्हें देखती हूँ और एक अलग सी freshness आ जाती है, एनर्जी आ जाती है फिर दिन भर के कामों के लिए। तो मेरा जुड़ाव बहुत है प्लांट्स से, मुझे इनको देखे बिना चैन नहीं आता है, तो मैं सुबह सुबह एक बार इन्हें देखने ज़रूर आती हूँ, उसके बाद ही आगे का काम स्टार्ट होता है। तो फिर आ गई हूँ किचन में और फिर डेली का जो काम होता है, सबसे पहला चाय। तो कभी सबसे पहले चाय बनाती हूँ या फिर कभी सब्ज़ी ही डाल देती हूँ कढ़ाई में। आज एक ही सब्ज़ी बनानी थी तो थोड़ा सा रिलैक्स था, कभी कभी दो दो बनाने होते हैं, अलग अलग बनाने होते हैं तो थोड़ी सी ज़्यादा जल्दी होती है। आज एक ही बनानी थी तो मैंने सोचा पहले चाय ही रख दूँ, उसके बाद फिर सब्ज़ी बनाऊँगी। तो इनको जो है उठते ही तुरंत चाय ही चाहिए होता है, उठ के तुरंत किचन में आते हैं, मतलब चाय बना कि नहीं। तो जब नहीं बना होता है ना तो होता है ना कि सुबह सुबह आदमी उठ के आता है और फिर उसको सुनने को नहीं मिलता है तो अच्छा नहीं लगता है। तो मैं सोचती हूँ कि उठने से पहले चाय बना दूँ ताकि उठें तो बस चाय देना रहे। और ये चीनी का कंटेनर मैंने कल धुला था, तो मेरा वही है कि जब जब कंटेनर खाली होता जाता है मैं धोती जाती हूँ, एक साथ ही नहीं होता है कि मैं एक साथ ही धोऊं। जब खाली हुआ, जब सामान भरना हुआ, तुरंत के तुरंत उसे धो देती हूँ। फिर इधर मैंने कढ़ाई रखी, तेल डाला और उसमें अब मैं लहसुन, मिर्च और प्याज मैंने डाल दिया। उधर मैं इनके लिए चाय भी छान के दे आऊँगी, तब तक अपने लिए भी चाय लूँगी, लेकिन अभी सब्जी में मैंने सोचा कि आलू वगैरह डाल दूँ, थोड़ा इसमें टाइम लगेगा होने में, तब तक मैं चाय पी लूँगी। तो प्याज होने के बाद मैं आलू इसमें डाल दे रही हूँ। तो ये थोड़ा सा मीडियम फ्लेम पे होता रहेगा, तब तक मैं चाय पी लूँगी। तो सुबह वही एकदम बिल्कुल फास्ट हाथों से काम करना होता है, टाइम बिल्कुल भी नहीं होता है। फिर यहाँ पे मैं हल्दी पाउडर, तो भिंडी की सब्ज़ी मैं बिल्कुल सिंपल ही आपके साथ शेयर तो करती ही रहती हूँ। जैसे ये सब सब्जियाँ बहुत ही सिंपल बनती हैं, सिर्फ हल्दी नमक ही पड़ता है, प्याज वगैरह ये सब टमाटर डालती हूँ। तो चाय पीने के बाद इधर सब्जी हो रही थी और इधर मैं दाल की तैयारी कर रही हूँ कि साथ के साथ दाल भी हो जाए। तो मेरा जैसा कि सुबह नाश्ता खाना दोनों साथ ही बनता है।
तो आज चार पाँच दिन के बाद ये रूटीन स्टार्ट हो रहा है। उधर मैं मायके चली गई थी तो और बेटे की छुट्टी भी थी इधर दो तीन दिन। तो होता है ना कहीं आओ जाओ तो थोड़ा सा रूटीन गड़बड़ हो जाता है। तो उसको फिर से अपने लाइन पे आने में टाइम लगता है, लेकिन मन में एक बना रहता है कि नहीं, फिर से हमें वही रूटीन स्टार्ट करना है, फिर से हमें वही काम करना है। क्योंकि हम अगर अपने रूटीन में नहीं चलते हैं ना तो दिक्कत हमें ही होती है। हर काम में लेट होता है और आलसपन भी बना रहता है। तो अपने दिमाग में ये सेट करना पड़ता है कि नहीं, हमें डिसिप्लिन में रहना है, अपने रूटीन में रहना है। और अगर सुबह मतलब ये एक चीज़ है ना कि अगर सुबह जल्दी उठ जाओ, सुबह अगर आपकी अच्छी है, एनर्जेटिक है तो पूरा दिन अच्छे से बीतता है, बहुत ही बढ़िया बीतता है। आप एनर्जी में ज़्यादा से ज़्यादा महसूस करेंगे, freshness भी रहेगी और ज़्यादा से ज़्यादा कामों को कर पाएंगे। तो सुबह जल्दी उठना सबसे बड़ा एक, मैं तो कहूँगी कि एक ट्रिक है जो दिन भर के कामों के लिए अपने आप को एनर्जी देने के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा freshness महसूस करने के लिए सबसे पहले सुबह जल्दी उठो। अभी मतलब जो लोग जल्दी नहीं उठते हैं उनके लिए मैं बता रही हूँ कि आप कामों का लिस्ट मत बनाइए, सिर्फ आप जल्दी उठ जाइए, उसके बाद खुद ब खुद आप काम करने के लिए तैयार हो जाएंगे। एक बार जल्दी उठकर आप अपना earlymorning routine स्टार्ट कर दीजिए। मतलब काम नहीं, सिर्फ आप ब्रश करिए, पानी पीजिए, अपने चेहरे को धोइए, ये सब काम करिए। उसके बाद कामों की लिस्ट ना अपने आप तैयार होने लगती है, अपने आप काम होने लगते हैं। आप सुबह उठ के बैठेंगे तो है नहीं, और अगर बैठेंगे भी, अपने आप को समय भी देंगे तो वो आपके लिए फ़ायदेमंद होता है। सुबह सुबह उठ के अपने आप को पाँच दस मिनट सिर्फ शांति से बैठना, सोचना, ये भी बहुत ही अच्छा होता है। तो आप एक बार करके देखिए, बहुत फ़ायदा होता है इसका। मैं तो जैसे सुबह ही उठती हूँ, बहुत सालों से मेरा यही रूटीन है, बहुत सालों से, मैं क्या बताऊँ, मतलब जब से शादी हुई है तब से मेरा यही रूटीन रहता है। मैं सुबह जल्दी ही उठती हूँ, क्योंकि मेरे घर में जैसे ऑफिस तो सबको पहले था, पापा भी जाते थे ऑफिस, तो उनके लिए बच्चा छोटा था तो सुबह जल्दी उठना ही होता था। तो ये मेरी आदत हो चुकी है। और जिस दिन अगर मैं लेट कर देती हूँ, कभी जैसे होता है छुट्टी वगैरह होती है और अगर मैं लेट कर देती हूँ ना, तो फिर सारे काम जो है पेंडिंग होने लगते हैं, आज के काम कल पे, परसों पे ऐसे जाने लगते हैं। तो सुबह की शुरुआत आप जल्दी से, टाइम थोड़ा सा जल्दी करिए, पहले दस मिनट बीस मिनट ऐसे ऐसे स्टार्ट करिए, तो ये बहुत ही अच्छा होता है। पूरा दिन एनर्जेटिक रहता है और पूरे दिन काम करने के लिए हम अपने आप को बिल्कुल मतलब तैयार रखते हैं कि नहीं, हमें ये काम करना है। और अगर हम लेट उठते हैं तो थकते रहते हैं और काम हमारा नहीं हो पाता है। तो देखिए मेरा नाश्ता वगैरह सब कुछ बन चुका है और अब बेटे को मैंने टिफ़िन और बॉटल सब दे दिया है। तो बेटा मेरा बड़ा है तो बहुत ज़्यादा मुझे तैयारी इसके साथ नहीं करनी होती है, सिर्फ टिफ़िन बॉटल ही देना होता है और इसको खाना पीना जो है, बाकी तो ये तैयार वगैरह सब हो जाता है। कपड़े मैं प्रेस वगैरह करके रख देती हूँ पहले ही, एक दिन पहले ही रात को ही मैं सब करके रख देती हूँ कि सुबह ढूंढना ना पड़े, लेना ना पड़े। वैसे कभी कभार ऐसा हो भी जाता है तो ये ले लेता है। तो बस ये तैयार होके अभी स्कूल जा रहा है। तो खाना मेरा लगभग बन ही चुका है, सिर्फ रोटी ही बनानी है। तो अभी टाइम बचा था तो मैं आ गई थी इस रूम में कि इस रूम को समेट लूँ, तब तक अभी टाइम है रोटी बनाने में। तो यही है, जो टाइम एक्स्ट्रा मिलता जाता है उसमें अगर छोटे-छोटे काम कर लिए जाएं तो काम जल्दी से निपट जाते हैं, जल्दी ख़त्म हो जाते हैं। तो मैं इस रूम को समेट ले रही हूँ। तो रोटी मैंने बना लिया है और हस्बैंड भी जा चुके हैं। तो अब बारी आती है क्लीनिंग की। तो आज मन मेरा ना बड़ा जैसे खुश था कि मेरे सारे काम बड़े टाइम से हो रहे हैं, बड़े अच्छे से हो रहे हैं। तो और अगर आप ना समय से काम ख़त्म कर लेते हो ना तो भी एक एनर्जी आती रहती है। और समय से काम अगर हम नहीं कर पाते हैं, लेट होते रहता है, जैसे खाना सुबह बनाना है या टिफ़िन हम बनाते हैं सुबह, तो उसको अच्छे से बना के टाइम से पहले तैयार करके रख देते हैं और थोड़ा सा समेट लेते हैं काम को, तो एक अलग ही फीलिंग आती है। और अगर हमें जल्दी होती है कि नहीं बेटा तैयार हो गया, जल्दी टिफ़िन दीजिए, जल्दी पानी दीजिए, तो एक हड़बड़ी सी मची रहती है ना, तो दिमाग उलझन में हो जाता है। तो उस वजह से भी आधी एनर्जी ख़त्म हो जाती है। ये चीज़ आप ज़रूर देखिएगा। तो मैंने किचन को साफ़ कर लिया है और अब यहाँ पे दूध रख दे रही हूँ। और अब बारी आती है, इधर कुछ बर्तन रखे थे, डब्बे तो डेली निकलते हैं, कोई ना कोई कंटेनर खाली होता रहता है, तो मैं डेली के डेली उसको धोती रहती हूँ। तो ये डेली का ही एक कंटेनर किसी न किसी चीज़ का निकल ही जाता है। तो यहाँ पे मैंने ये जो आम का मीठा अचार बनाया था तो उसका कंटेनर है, अभी अचार है लेकिन मैंने उसको दूसरे बाउल में शिफ्ट कर दिया है और इसे मैं धो ले रही हूँ क्योंकि ये बहुत बड़ा है तो फ्रिज में काफ़ी जगह ये ले रहा था, तो मैंने इसे धो दिया। और यहाँ पे किचन टावल ये सब मैं धो लूँगी, उसके बाद सिंक धो लूँगी।
तो किचन का काम समेटने के बाद मैं यहाँ पे आ गई हूँ झाड़ू लगाने। तो सीढ़ियों पे भी मैं सीढ़ियों पे डेली झाड़ू नहीं लगा पाती हूँ, वही एक दिन दो दिन अल्टरनेट करके, जैसे कभी ऊपर वाले पे कभी नीचे वाले पे, इस तरह से काम तो मैं बांट के ही करती हूँ, एक साथ मैं सारे काम नहीं कर पाती हूँ। मैं कामों को बांट के ही रखती हूँ कि कल मुझे ये करना है, परसों मुझे ये करना है, आज मुझे ये करना है। तो इस तरह से मेरे काम जो है सिस्टमेटिक ढंग से हो जाते हैं, मुझे ज़्यादा थकान भी नहीं होती है और काम भी अच्छे से हो जाते हैं, टाइम से पूरा हो जाते हैं। तो बस यहाँ पे मैंने झाड़ू पूरे घर में लगा लिया है और झाड़ू लगाने के बाद आज मैं डस्टिंग कर रही हूँ, क्योंकि ना डस्टिंग करने के बाद झाड़ू लगाओ तो फिर से धूल उड़ने लगते हैं और अभी गर्मियों में धूल ने तो एकदम बिल्कुल परेशान कर दिया है, कितना भी हम पोंछ रहे हैं लेकिन फिर धूल आ जाते हैं। तो मैं झाड़ू लगाने के बाद आज मैंने डस्टिंग किया ताकि थोड़ा सा साफ़ रहे। उसके बाद लास्ट में मैं लगा रही हूँ यहाँ पे पोछा। तो मेरे सारे काम सुबह वाले, मॉर्निंग वाले तो सारे काम लगभग ख़त्म हो चुके हैं, बस वही नहाना धोना बाकी रह गया है। यहाँ पे ये किचन वाला जो गैलरी था इसको मैंने अभी जब से मैं आई हूँ मैंने धुला नहीं था, तो आज इसका भी काम थोड़ा सा समय से पहले मैं खाली हो गई, तो आज इसका भी काम मैं निपटा दे रही हूँ, इसको भी धो दे रही हूँ, साफ़ कर दे रही हूँ। तो दो तीन से वही बारिश, इसको तो डेली का डेली अगर धो दें तो ज़्यादा अच्छा रहता है, लेकिन डेली मैं नहीं धो पाती हूँ, तो एक दिन दो दिन पहले तो मैंने प्लांट्स रखे थे तो पानी देते टाइम थोड़ा बहुत धुल जा रहा था, लेकिन अभी जो है प्लांट्स मैंने हटा दिए हैं तो इसका धोना, बारिश हो गई थी इधर भी तो फिर ये ऐसे ही पड़ा रह गया। तो अभी देखिए ये दोपहर का टाइम है, मैं नहा धो के आ गई हूँ और मैंने दूध गर्म करके ये मटके में रखा था, तो अभी ये ठंडा हो गया है तो मैं जमा दे रही हूँ इसमें जावन, ये डाल दूँगी तो दही जम जाएगा। तो अभी मैंने ये मटका मिट्टी का लिया है, तो हर साल गर्मी में ही ले लेती हूँ। गर्मियों में मैं ये दही जमाने के लिए बहुत अच्छी दही जमती है इसमें, तो टेस्टी भी लगता है, थोड़ा सा स्वाद भी बदल जाता है, अच्छा लगता है। और अभी ये देखिए टाइम हो रहा है करीब तीन या चार बज रहे होंगे, तो मैं आ गई हूँ कपड़ा डालने छत पे। तो अभी मैं कपड़े जो है धो के ऐसे ही रख देती हूँ, कभी-कभी तो ऐसा होता है कि धोती भी शाम को ही हूँ, क्योंकि ना दोपहर में धूप बहुत तेज़, धूप तो आठ साढ़े आठ तक ही बहुत तेज़ निकल जाती है, तो कपड़े डालने लायक नहीं रहते हैं। तो शाम को ही कपड़े सारे डालती हूँ, या शाम को धोती हूँ तो शाम को ही डालती हूँ, या सुबह धोती हूँ तो रख देती हूँ, इस तरह से शाम को डालती हूँ। उसके बाद मैं आ गई हूँ यहाँ किचन में, तो सारे बर्तन सुबह के धुल के रखे थे, जो मंजू आंटी ने धोया था वो भी और जो मैंने धोया था वो भी, सब ऐसे ही पड़े हुए थे, तो इन सबको मैं लगा दे रही हूँ।
तो किचन का काम समेटने के बाद मैं आ गई हूँ यहाँ पे कपड़े प्रेस करने। तो कपड़े भी दो दिन से धुल के ऐसे ही रखे थे, तो अभी मैं इसको प्रेस कर रही हूँ। तो शाम का आज कोई काम खास था नहीं क्योंकि पापा भी नहीं है और ये भी अभी नहीं आए हैं, तो चाय वगैरह नहीं बनाना था। अभी मैं बिल्कुल खाली थी और मेरे दिमाग में था भी कि आज इन सब कामों को मैं निपटाऊँगी। तो दोपहर में मैंने आराम भी किया, ऐसा नहीं है कि मैंने आराम बिल्कुल नहीं किया। मैं जल्दी खाली हो गई थी, ग्यारह साढ़े ग्यारह तक मेरे सारे काम हो चुके थे, नहाना धोना सब कुछ। तो उसके बाद मैं एक डेढ़ घंटे करीब सोई थी और उसके बाद उठी हूँ तो फिर से ये सारे काम स्टार्ट हुए। बेटा स्कूल से आया तो उसको खाना पीना दिया, उसके बाद से ही फिर मैंने काम स्टार्ट किया। तो आज पूरी एनर्जी के साथ मैंने सुबह से लेके अभी शाम तक के सारे काम निपटाए हैं और बिल्कुल भी जैसे मन बहुत ही अच्छा होता है और काम जब निपट जाते हैं पूरे समय से ना, तो मन को बड़ी तसल्ली भी हो जाती है कि चलो ये काम तो निपट गया। कपड़े मैंने दो दिन से धो के, मैं जिस दिन से आई हूँ धुले जा रहे थे कपड़े, ना ही मोड़े जा रहे थे, ना ही प्रेस हो पा रहे थे। तो आज प्रेस करने का और कपड़े मोड़ने का दोनों काम मैंने ख़त्म कर लिया। टाइम मेरे पास एक्स्ट्रा बचा था तो ये सब काम मैंने ख़त्म कर लिए आज। तो आज के वीडियो का मैं यहीं पे एंड कर रही हूँ। ये लास्ट में देखिए कपड़ा मोड़ने के बाद ये बच गया था प्रेस करने के लिए, तो इसको भी मैं प्रेस कर ले रही हूँ। तो ये था मेरा सुबह से लेके शाम तक का रूटीन आज का। आप लोग को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब।